बाबूजी, आपने इस छोकरे को जगह तो दे दी है, बाद में कहीं लफड़ा ना हो जाए। कैसा लफड़ा? बाद में अगर इसने जगह खाली करने से इनकार कर दिया तो? बाद में मतलब? प्रसाद जी शर्म से गढ़ ही गए। अपनी व्यग्रता में उन्हें याद ही नहीं रहा कि वे क्या कह रहे हैं। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफ़र शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, यह है एपिसोड तिरानबे यानी 93 और मैं हूँ आपका पियूष अग्रवाल। आज की कहानी शुरू करने से पहले एक ज़रूरी घोषणा। पिछले दो साल में हम बिना चूके हर शुक्रवार आप तक नई कहानियाँ, प्रतियोगिता और लेखकों से बातचीत लेकर आए हैं। आपके प्यार ने हमारा हौसला बनाए रखा, जिस कारण हम इतना आगे आ पाए। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, कहानी जानी अनजानी एक सेल्फ फंडेड फ्री पॉडकास्ट है और आगे बढ़ने के लिए इसे फंड्स की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन अब तक हमें बहुत ही लिमिटेड सपोर्ट मिला है। इस कारण हम हंड्रेड एपिसोड्स के साथ इस कहानियों के सफ़र पर ठहराव लाने की सोच रहे हैं। लेकिन कोई भी निर्णय लेने से पहले मैं अपने कहानी जानी अनजानी परिवार से राय ज़रूर लेना चाहूँगा। तो अगर आप सुन रहे हैं और खुद को इस परिवार का हिस्सा मानते हैं तो हमें hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर ईमेल कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। दोस्तों, हमारी आज की कहानी एक खूबसूरत लेखिका Malti Joshi ji द्वारा लिखी वो तेरा घर ये मेरा घर है। और सिर्फ़ इतना ही नहीं, हम लाए हैं उनके साथ एक प्यारी सी बातचीत भी। ये इंटरव्यू हमने उनसे फ़ोन पर लिया और हम मालती जी के बहुत आभारी हैं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया। Malti Joshi एक हिंदी लेखिका हैं, जिन्हें 2018 में साहित्य तथा शिक्षा के क्षेत्र में उनके योगदानों के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया। Malti Joshi का जन्म 4 जून 1934 को औरंगाबाद में हुआ था। इन्होंने आगरा विश्वविद्यालय से हिंदी विषय से एमए की शिक्षा ग्रहण की। अब तक अनगिनत कहानियाँ, बाल कथाएँ व उपन्यास प्रकाशित कर चुकी हैं। इनमें से अनेक रचनाओं का विभिन्न भारतीय और विदेशी भाषाओं में अनुवाद भी किया जा चुका है। इनके बारे में और जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर जाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी का सफ़र।
वो तेरा घर, ये मेरा घर, Malti Joshi. आज खाने की मेज पर अरसे बाद पिंकी चहक रही थी। पीएमटी की परीक्षा सानंद संपन्न हो जाने से वातावरण हल्का हो गया था। इतने दिनों तक एक तनाव सा व्याप्त था, घर पर भी और बच्चों के मन पर भी। प्रसन्ना का सेकंड सेमेस्टर परसों ही समाप्त हुआ। आज पिंकी भी फ्री हो गई थी। अब रिज़ल्ट की चिंता कुछ दिनों के लिए मुलतवी रखकर आज़ादी का जश्न मनाया जा सकता था। खाने की मेज पर उसी की प्लानिंग चल रही थी। तरह तरह के सुझाव और तरह तरह की फरमाइशें। मिस्टर प्रसाद ने बच्चों के उत्साह पर ब्रेक लगाते हुए कहा, तुम लोग जैसे भूल रहे हो कि पापा के ऑफ़िस में समर वेकेशन जैसी कोई चीज़ नहीं होती। तो आप आराम से घर में बैठे रहिए, बच्चों की माँ ने तुनक कर कहा, लेकिन मैं दस पंद्रह दिनों के लिए कहीं ज़रूर जाऊँगी। आपको तो दफ्तर के अलावा कुछ सूझता ही नहीं है। इन दोनों की टेंशन मैंने अकेले झेली है। I need a change badly. मैं सोच रहा था, मिस्टर प्रसाद ने झिझकते हुए कहा और चुप हो गए। क्या सोच रहे थे आप? अब कह भी डालिए। यही कि इस शनिवार इतवार सागर जाकर बाबूजी को लेवा लाता। ओ नो! बच्चों ने कोरस में कहा तो माँ ने उन्हें आँखों से डपट दिया और बोली, इतनी जल्दी? जल्दी कहाँ, उन्हें गए दो महीने से ऊपर हो गए हैं। इतने दिन वे बेटी के यहाँ कभी रहे हैं? क्या पापा, आप भी बेटा बेटी करने लगे हैं? ये सब फिजूल की बातें हैं। अपने लिए होगी, पर बाबूजी तो पुराने ढर्रे के व्यक्ति हैं, उनके लिए ये बातें बहुत महत्व रखती है। अब इस उम्र में यह आशा करना कि वे अपनी सोच बदल लेंगे, बेकार है। यह तो ठीक है कि माया की स्वतंत्र गृहस्थी है, इसलिए वे दो महीने वहाँ टिक भी गए। छाया के यहाँ तो उसके सास ससुर जेठ देवरों के बीच दो दिन भी नहीं रह पाते। बच्चों ने फिर बहस नहीं की, चुपचाप खाकर उठ गए। पत्नी ने टेबल समेटते हुए पूछा, सुनिए, क्या इसी हफ़्ते जाना बहुत ज़रूरी है? वे प्रश्नार्थक नज़रों से पत्नी को देखते रहे। नहीं, मैं सोच रही थी बच्चे थोड़ा रिलैक्स कर लेते, अभी अभी तो बेचारे फ्री हुए हैं। बच्चों को रिलैक्स होने के लिए कौन मना कर रहा है? आप समझते नहीं हैं, बड़े बुज़ुर्ग घर में होते हैं तो थोड़ा बंधन तो हो ही जाता है। बच्चों के हंसने बोलने पर, खाने पीने पर बंदिश लगी जाती है। तो तुम चाहती हो बाबूजी को वहीं रहने दूँ? उनका स्वर थोड़ा तल्ख था। पत्नी ने नरमाई से कहा, नहीं, मेरा मतलब था आठ दस दिन और सही, फिर तो हम ही को। वे तय नहीं कर पाई कि झेलना कहे या भुगतना कहे। पति की नाराज़गी के डर से उन्होंने वाक्य अधूरा ही छोड़ दिया।
कई बार अनकहे शब्द भी बहुत कुछ कह जाते हैं। मिस्टर प्रसाद भी उन अनकहे शब्दों को भली भांति पड़ गए। उन्हें वितृष्णा और खीज हो आई। अपने आप को वे पहली बार इतना निरुपाय अनुभव कर रहे थे। कितनी हसरत से, कितनी उमंग से वे बाबूजी को यहाँ लाए थे। यूँ तो माँ के मृत्यु के बाद ही उन्हें लाने का मन था, पर साल भर तक बाबूजी वहाँ से हिलने के लिए राज़ी नहीं हुए। प्रसाद ही दौड़ दौड़ कर वहाँ जाते रहे, बाबूजी की खोज खबर लेते रहे। हर बार बाबूजी पहले से ज़्यादा थके हुए, टूटे हुए नज़र आए। यह स्वाभाविक भी था। चालीस पैंतालीस साल का साथ एकाएक छूट जाता है तो आदमी टूट ही जाता है। फिर बाबूजी के मित्र भी कहने लगे, बेटा, अब अपने पिता को अपने पास ही रखो। बुढ़ापे का शरीर है, देखभाल की ज़रूरत पड़ती है। माँ की बरसी के बाद बाबूजी की एक नहीं सुनी गई। जिद करके वे लोग उन्हें अपने साथ भोपाल ले आए। बेटे के साथ साथ बहू और बच्चों ने भी बहुत मनुहार की थी, पर बहुत जल्दी ही एहसास होने लगा कि स्वागत का यह भाव धीरे धीरे तिरोहित होने लगा है। यों तो बाबूजी बहुत शांत प्रकृति के जीव हैं, उनकी जरूरतें भी बहुत थोड़ी सी हैं इधर उधर दखलंदाजी करने की आदत भी नहीं है, फिर भी वे हार्ड मास के जीव तो हैं। घर में उनकी उपस्थिति महसूस की ही जाती थी। सबसे बड़ी समस्या थी सोने की। इससे पहले बाबूजी जब भी आए, माँ साथ में होती थी। वे दोनों एक दूसरे का ख्याल रख लेते थे। आठ दस दिन की बात होती थी, कुछ ना कुछ व्यवस्था हो ही जाती थी। थोड़ी सी असुविधा भी तब नहीं अकरती थी। बच्चे छोटे थे तो दादा दादी के साथ खुशी से एडजस्ट हो जाते थे, बल्कि तब तो दोनों में होड़ लगा करती थी कि कौन किसके पास सोएगा। पर अब स्थितियाँ बदल गई थी। बच्चे बड़े हो गए थे, दोनों के पास अपने स्वतंत्र कमरे थे। तीसरा प्रसाद दंपति का था। कुछ दिन पिंकी माँ के पास सोई और प्रसाद जी पिता के साथ उसके कमरे में सोए, पर यह व्यवस्था स्थायी तो नहीं हो सकती थी। तो जवान होती बेटी के कमरे में बाबूजी का सोना भी ठीक नहीं लगता था। फिर उन्हें प्रसन्ना के कमरे में सुलाया गया। वहाँ भी घोर असुविधा थी। उसे रात तक जाग कर पढ़ने की आदत थी। उसका स्टीरियो भी हरदम बजता रहता था। दीवार पर कई ऐसे पोस्टर थे जिन्हें बाबूजी की नज़रों से बचाना ज़रूरी था। अंततः बाबूजी की व्यवस्था हॉल में की गई। तीन बेडरूम वाले घर में भी बाबूजी के लिए निरापद बस यही स्थान था। वे दीवान पर आराम से सो जाते थे, पर उनके साथ उनका पानी, दवाइयाँ, टोपी, मफलर, टॉर्च, जूते, चश्मा सभी रखे रहते थे। सुबह नौकर के आने तक बाहर का कमरा बाहर वालों के बैठने योग्य नहीं रहता था। सबसे बड़ी समस्या थी टॉयलेट की। बुढ़ापे के कारण रात में कई बार उठना पड़ता था, सो पप्पू के कमरे का ही आश्रय लेना पड़ता था। सुबह उन्हें जल्दी उठने की आदत थी। रात भर का जागा हुआ प्रसन्ना सुबह सुबह उनके मुख प्रक्षालन से खींच उठता था। एक स्थिति यह आई कि बाबूजी बच्चों के लिए अझेल हो गए। यह अझेल शब्द भी बच्चों का ही गड़ा हुआ था।
जो प्रसाद जी को बहुत चुभा था। फिर उन्होंने छोटी बहन को चुपचाप पत्र लिखा कि कुछ दिनों के लिए बाबूजी को ले जाए। बच्चों की परीक्षा के बाद वे खुद उन्हें लिवा जाएँगे। अब परीक्षाएँ भी समाप्त हो गई है, पर लगता है घर अभी भी मानसिक रूप से बाबूजी के पुनरागमन के लिए तैयार नहीं है। मिसेस प्रसाद देर रात तक टीवी देखती थी, सुबह देर से उठती थी, बारह बजे तक नहाती थी, हफ़्ते में दो दिन उनकी मालिश वाली आती थी, हर पंद्रहवें दिन मेहंदी वाली आती थी, हर तीसरे दिन उनकी किटी पार्टी होती थी। बाबूजी के रहते ये सारे काम सहजता से नहीं हो पाते थे। पिंकी को सहेलियों के साथ बाहर घूमने का शौक था। हर तीसरे दिन वे लोग पिक्चर जाती थी। प्रसन्ना का तो कोई टाइम टेबल ही नहीं था। दोस्तों का जमघट हमेशा उसे घेरे रहता था। बाबूजी के रहते ये गतिविधियाँ भी थोड़ी धीमी हो जाती थी। फिर सारे परिवार को बाहर खाने का शौक था। बाबूजी साथ जाते नहीं थे। उनके लिए घर पर पूरा सरंजाम करके जाना पड़ता था। बाहर जाने का सारा मज़ा ही किरकिरा हो जाता था। प्रसाद जी घर वालों को न समझते हो ऐसा नहीं था, पर उस कारण बाबूजी को हमेशा के लिए माया के यहाँ तो छोड़ा नहीं जा सकता था ना। पत्नी सास बहू का सीरियल देखने में व्यस्त थी। मौके का फ़ायदा उठाकर उन्होंने माया को फ़ोन लगाया। वे हर दस पंद्रह दिन बाद फ़ोन करके बाबूजी की कुशल क्षेम पूछ लेते थे, पर उन्होंने बाबूजी से बात कभी नहीं की। उन्हें डर लगा रहता था कि कहीं उन्होंने आने की जिद पकड़ ली तो वे मना नहीं कर पाएँगे। फ़ोन माया के पति सुरेश ने उठाया था। कुशल क्षेम के बाद प्रसाद जी ने कहा मैं अगले रविवार आ रहा हूँ। बाबूजी से कहिए तैयार रहे। भाई साहब, आपको माया ने बताया नहीं क्या? बाबूजी तो कब से चले गए? चले गए? कहाँ? उन्हें लगा कि आवाज़ कुछ ज़्यादा ही ऊँची हो गई है। उन्होंने चोर नज़रों से पत्नी की ओर देखा। वह सीरियल में खोई हुई थी। उन्होंने अपनी आवाज़ तथा शक्ति धीमी करते हुए कहा, कहाँ चले गए? अपने घर जौरा मैं खुद ही छोड़ आया था। हाँ शायद बाबूजी ने मना किया था, इसलिए माया ने आपको बताया नहीं होगा। वे कुछ देर के लिए स्तब्ध रह गए। आप ज़्यादा परेशान ना हो भाई साहब, ये पुराने लोग हैं ना, दूसरी जगह एडजस्ट नहीं हो पाते, उन्हें अपना घर ही अच्छा लगता है। उस रात वे जरा भी नहीं सो सके। पता नहीं कैसे कैसे विचार आते रहे। मुश्किल तो यही थी कि वे अपनी परेशानी पत्नी के साथ भी शेयर नहीं कर सकते थे। वह फ़ौरन कह देती, हमने तो छह महीने झेल भी लिया, पर आपकी बहन तो जरा से में ही उकता गई। दूसरे दिन उन्होंने माया को दफ्तर से ही फ़ोन लगाया। जानते थे उस समय सुरेश भी घर पर नहीं होगा। उनके उल्हानों के उत्तर में माया ने कहा, भाई साहब, आप कुछ मेरी मजबूरी का भी तो अंदाज़ा लगाइए। वे तो आठवें दिन से जाने की रट लगाए बैठे थे। बड़ी मुश्किल से मैंने उन्हें पंद्रह दिन रोका। फिर वे तो अकेले ही चल पड़े। बोले, भोपाल कौन सा दूर है? यहाँ से बस में बिठा दो, वहाँ फ़ोन कर दो, कोई ना कोई उतार लेगा। मैंने बहुत मना किया, पर वह बिल्कुल ही जिद पर आ गए। तो उन्हें असली बात बतानी ही पड़ी। क्या? यही कि बच्चों की परीक्षा होने तक आपको यहीं रहना है?
<laughs> तब तो शायद तुमने यह भी कह दिया होगा कि मैंने ही तुमसे कहा था कि उन्हें ले जाओ। भाई साहब, यह तो मैं कभी नहीं बताती, पर उन्होंने खुद ही अंदाज़ा लगा लिया। उसके बाद तो वे पल भर भी यहाँ रुकने को राज़ी नहीं हुए। बोले, ईश्वर की कृपा से अभी मेरा घर सलामत है, मुझे वहीं पहुँचा दो। फिर ये खुद जाकर छोड़ आए थे, ज़रूरी व्यवस्था भी कर आए थे। इसके बाद कहने को कुछ था ही नहीं। उन्होंने चुपचाप रिसीवर रख दिया और उस घड़ी को कोसते रहे जब उन्होंने बाबूजी को माया के साथ भेजा था। पूरे हफ़्ते वे गुमसुम बने रहे। फिर एक शाम मालवा एक्सप्रेस से चल ही पड़े। मुँह अंधेरे मुरैना पहुँचे। वहीं से जो पहली बस मिली, उससे जोरा के लिए चल पड़े। उन्होंने सोचा था कि इतनी सुबह घर खुलवाने में दिक्कत होगी। भूल ही गए थे कि गाँव कस्बे की सुबह जरा जल्दी होती है। घर पहुंचकर देखा, सामने वाले आँगन में चारपाइयाँ बिछी हुई है और बाबूजी की मित्र मंडली चर्चा में मशगूल है। उन्होंने जाते ही सबके पाँव छुए, आशीर्वाद पाया। फिर वे सबके सब उठ खड़े हुए। पंडित जी, अब आप बेटे की खातिर कीजिए, हम लोग चलते हैं। अरे आ, आप लोग बैठिए ना, मैं क्या कोई मेहमान हूँ? यह तो मेरा घर है, आप लोग इत्मीनान से बैठे। इस आग्रह में शिष्टाचार तो खैर था ही। एक उद्देश्य यह भी था कि उतनी देर तक बाबूजी के सामने अकेले पड़ने से बचे रहेंगे। पर बाबूजी के दोस्त रुके नहीं। उन्हें विदा करके बाप बेटे दोनों भीतर आए। बाबूजी ने कहा तुम हाथ मुँह धो लो तब तक मैं चाय चढ़ाता हूँ। बाथरूम का दरवाज़ा खोला तो चकित रह गए। अब बा, बाबूजी ये कमोड कब लगवाया? अभी अभी तो लगवाया है। सोचा तुम लोग आते हो तो तुम्हें परेशानी तो होती होगी। मुझे भी बुढ़ापे में आरामदायक लगता है। उस पुराने घर में वह नया नकोर बाथरूम टाट में रेशम के पैवन सा लग रहा था। फ्रेश होकर बाहर आए तो देखा चौके में एक छोटी सी मेज पर चाय लग गई थी। साथ में बिस्कुट भी थे। यह मेज भी नई लग रही है। हाँ अब पट्टे पर बैठकर खाना अच्छा नहीं लगता। तुम्हारी माँ याद आती है। वैसे भी पट्टे पर बैठकर खाने का मज़ा तो तब है जब पास बैठकर कोई बात करे गरम गरम फुलके उतारकर मनुहार के साथ परोसे। जब अपने से लेकर खाना है तो मेज ही ठीक है। प्रसाद जी समझ गए कि बाबूजी एक तरह से यही रहने का मन बना चुके हैं। वे पहले की अपेक्षा चुस्त दुरुस्त भी लग रहे थे। शायद माँ की आकस्मिक मृत्यु के दुख से वे उबर चुके थे। अपने मन की बात कहने के लिए वे उपयुक्त शब्द खोज रहे थे। तभी किसना ने आकर उनके पैर छुए। अरे, कैसे हो किसना?
बस बाबूजी की कृपा है। उसने गदगद भाव से कहा। बाबूजी की कृपा का बखान फिर कर लेना, पहले जाकर भैया के लिए कुछ नाश्ता लेकर आ। बाबूजी ने कहा और जेब से पैसे निकालकर वे तफसील से उसे कुछ समझाने लगे। प्रसाद जी ने कहना चाहा कि बाबूजी, आजकल मैं यह सब नहीं खाता हूँ। उन्होंने खुद उठकर किसना को पैसे देने चाहे, पर हिम्मत ही नहीं पड़ी। उन्होंने अनुभव किया कि बाबूजी अब पुराने फॉर्म में लौट आए हैं। यह भी कि यह बाबूजी का घर है, यहाँ उनका आदेश ही चलता है। उन्होंने सोचा, नाश्ता आने से पहले नहा लिया जाए। नहाने के बाद आँगन में बंधी रस्सी पर तौलिया फैलाते हुए उन्होंने देखा कि एक महिला ने उन्हें देखते ही लंबा सा घूंघट खींच लिया है। बाबूजी, आँगन में कौन है? आ, किसना की बहू होगी, वे लोग अब यहीं रहने लगे हैं ना। यही मतलब? पीछे गाय वाली कोठरी खाली पड़ी थी ना, उसे ठीक ठाक करा के दे दी है। बहू भी गाँव में पड़ी थी, उसे भी ले आया है। वह मेरे लिए दो रोटियाँ डाल देती है, चोका बासन झाड़ू बुहारी कर देती है। किसना मेरी धोती फींच देता है, सौदा सुलूफ ला देता है, काम भी हो जाता है और साथ भी। तुम लोगों को भी फ़िक्र नहीं रहेगी कि बाबूजी अकेले पड़े हैं। लेकिन आपको यहाँ अकेले रहने कौन देगा? मैं तो आपको ले जाने के लिए ही आया हूँ। मुझे लाने ले जाने की ज़रूरत नहीं है बेटा, मेरी जब मर्ज़ी होगी चलाऊँगा, पर जब तक मेरे हाथ पांव चल रहे हैं मुझे यहीं पड़े रहने दो। यहाँ मेरे दोस्त अहबाब है, नाते रिश्तेदार है, पास पड़ोस है। दरवाजे पर खड़ा भी हो जाता हूँ तो दस लोग जयराम जी करके निकल जाते हैं। वहाँ तो समय काटे नहीं कटता, दिन भर छत की किस्से। <laughs> तुम लोग अपने अपने काम में मशरूफ रहते हो। अब इस उम्र में मुझसे ज़्यादा पढ़ना लिखना भी नहीं होता। बाबूजी की बात एकदम सही थी। उसका कोई तर्क संगत उत्तर प्रसाद जी सोच रहे थे कि बाबूजी ने कहा, एक बात और है बेटा, तुम्हारी माँ तो नहीं रही, पर जब तक मैं हूँ तब तक तो लड़कियों का पीहर बना रहे। कभी उनका मन हुआ तो आने को एक घर तो हो। क्या वे लोग मेरे घर नहीं आ सकते? उन्होंने कहना चाहा, पर अपनी बात का खोखलापन खुद ही उनकी जबान पर ताला लगा गया। उन्हें याद आया कि जब जब बहनों को बुलाना चाहा, घर में समस्याओं का एक अंबार उठ खड़ा हुआ। बाबूजी अपनी रौ में कहे जा रहे थे, माँ के पीछे बेचारी जब भी आई हैं खुद ही खटती रही हैं। अब यह किसना की बहू आ गई है तो थोड़ा हाथ बटा देगी, कुछ तो सहारा हो जाएगा। प्रसाद जी ने विषयांतर करते हुए कहा, बाबूजी आपने इस छोकरे को जगह तो दे दी है, बाद में कहीं लफड़ा ना हो जाए। कैसा लफड़ा? बाद में अगर इसने जगह खाली करने से इनकार कर दिया तो?
बाद में मतलब? प्रसाद जी शर्म से गढ़ ही गए। अपनी व्यग्रता में उन्हें याद ही नहीं रहा कि वे क्या कह रहे हैं। बाबूजी ने लेकिन इसे बड़े सहज भाव से लिया। बोले, अरे, उसकी चिंता अभी से क्यों? बाद में तो किसी को यहाँ रहना नहीं है। मकान तो बेचना ही है। जो भी खरीदेगा वही किसना से भी निपट लेगा। अपनी शर्म से वे अब तक नहीं उबर पाए थे और बाबूजी ने जैसे स्पष्ट ही उस संकेत कर दिया। इसलिए अपनी सफ़ाई सी देते हुए प्रसाद जी बोले बाबूजी, पर बेचने की बात तो मेरे मन में कभी उठी ही नहीं। आ, मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूँ बेटा, अभी मेरे रहते तो कोई सवाल ही नहीं उठता। मेरे लिए यह सिर्फ़ ईट गारे की इमारत नहीं है, मेरा मानसिक संबल है यह, पर मेरे पीछे तो इसे निकालना ही पड़ेगा। रख कर करोगे भी क्या? प्रस्ताव तो अभी भी आ रहे हैं। भोपाल जाने से पहले इतनी अच्छी ऑफ़र आई थी कि क्या बताऊँ, बड़ी मुश्किल से अपने को रोक पाया। ये तो कहो कि ईश्वर ने ही सद्बुद्धि दे दी थी, नहीं तो मेरी फजीरत ही थी। अंतिम बात कहते कहते बाबूजी का स्वर भर्रा गया था। इतनी देर से प्रसाद जी के मन में जो बात खटक रही थी, उसे कहने का भी यही मौका था। उन्होंने बिना किसी भूमिका के कह ही डाला, बाबूजी, आप माया के यहाँ से उस पर जिद करके चले आए, यह अच्छा नहीं किया। जानते हैं, मैंने अब तक यह बात आपकी बहू को भी नहीं बताई है। वह तो यही सोचेगी ना कि माया अपने बाबूजी को महीना भर भी नहीं रख सकी। यह तुमने बहुत अच्छा किया, बहन को कटघरे में खड़े होने से बचा लिया। और अब तुमने बात उठाई है तो मुझे भी तुमसे कहना था। उस लड़की को इस परपंच में क्यों डाला? अरे वह तो चलो, बात तुम भाई बहनों के बीच ही रह गई। पर कल को अगर जमाई बाबू को मुझसे परेशानी होती, वे मुझसे ऊब जाते और माया से कहते तो सोचो क्या होता। मुझे तो कहीं मुँह छिपाने की भी जगह नहीं मिलती। ऐसी नौबत आने से पहले ही वहाँ से चल देना अकलमंदी थी, इसलिए चला आया। पर आप यहाँ क्यों आ गए? सीधे भोपाल आ जाना था ना? प्रसाद जी ने कहना चाहा, पर उनकी आवाज़ गले में फंसकर रह गई। बाबूजी जैसे उनकी बात समझ गए, फिर बाबूजी जैसे उनकी बात समझ गए। पीठ थपथपाकर सांत्वना के स्वर में बोले, रात भर के थके हो, थोड़ा आराम कर लो। मैं एक चक्कर बाज़ार में लगाकर आता हूँ। कौन सी तरकारी खाओगे?
आप सभी का स्वागत है कहानी जानी अनजानी के एक और एपिसोड में। आपने जो अभी कहानी सुनी वो थी Malti Joshi ji की लिखी हुई कहानी। कैसी लगी आपको ये कहानी? हमें ज़रूर लिखकर बताएँ, लेकिन उससे पहले आपके इंतज़ार को ख़त्म करते हैं, क्योंकि हमारे साथ आज जुड़ी हैं खुद मालती जी, जो इस कहानी पर हमारे साथ चर्चा करेंगी। मालती जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है कहानी जानी अनजानी के इस एपिसोड में।
नमस्कार।
तो मालती जी, इस फ़ोन कॉल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि हम बहुत समय से चाहते थे कि हम आपको कहानी जानी अनजानी पर लाएं, आपकी कहानी पढ़ें और साथ में आपसे ढेर सारी बातचीत भी करें।
चलिए मेरे लिए भी अच्छा है, ज़्यादा लोगों से जुड़ने का मौका मिलेगा।
तो चलिए पहले कहानी से ही शुरू करते हैं। वो तेरा घर ये मेरा घर, नाम से ही कहानी बड़ी पारिवारिक लगती ही है।
जनरली मेरी कहानियाँ पारिवारिक ही हैं, घरेलू। ऐसा भी मेरे बारे में कहा जाता है मध्यम वर्गीय परिवारों का दस्तावेज।
और मेरे ख्याल से आपको ये भी कहा जाता होगा कि आपकी कहानी पढ़ के लोगों को लगता है कि वो उस कहानी का या तो हिस्सा रह चुके या वो उनके आसपास ही गुजर रही है।
हर एक तो यही कहता है कि हमें लगा हमारे घर में हो रहा है, हमें लगा कि हमारे आसपास हो रहा है।
<laughs>
यही घरेलूपन है जो मेरी सबसे बड़ी लोकप्रियता का कारण है और यही घरेलूपन है जो मुझे समीक्षकों से दूर रखता है। सुधा अरोरा जी हैं, बहुत बड़ी लेखिका, उन्होंने मेरे बारे में लिखा है कि पाठकों में सबसे ज्यादा लोकप्रिय और समीक्षकों द्वारा सबसे ज्यादा उपेक्षित लेखिका है।
जी जी। <laughs> मुझे तो ये भी लगता है कि भाई यही आपकी खास बात है कि आपकी जो कहानियां हैं वो पाठकों में इतनी ज़्यादा लोकप्रिय हो जाती है।
मेरे आसपास के जीवन को मैं रेखांकित करती हूँ जो मैं नहीं जानती।
हम्म।
कई लोग लिखते हैं ना कि मालती जी इससे परे भी दुनिया है। अब जिन बातों के बारे में मेरा फर्स्ट हैंड नॉलेज नहीं है, मैं क्यों लिखूं उसको?
हम्म।
मुझे कोई इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं है, जो, जो मैं जानती हूँ उसी को मैं लिखती हूँ।
और शायद यही बात है कि आपकी कहानियां इतनी असल और इतनी रिलेटेबल लगती है।
हाँ, क्योंकि आसपास सब जो कुछ है, मेरा माहौल वही है, मध्यम वर्गीय पारिवारिक वातावरण है। हम लोगों के परिवार संयुक्त परिवार रहे हैं, माँ बाप साथ रहते हैं तो भी आजकल संयुक्त परिवार हो जाता है। मेरे ख्याल से भविष्य में पति पत्नी साथ रहेंगे तो उसको भी संयुक्त कहेंगे कि वो भी आजकल कठिन हो गया।
हम्म।
<laughs> नहीं, हमारे घर में कितने लोग हैं हमको पता ही नहीं चलता, कई लोगों को तो रिश्ते भी पता नहीं होते थे।
बिल्कुल, मैं खुद एक जॉइंट फैमिली में पला बड़ा हूँ तो मैं समझता हूँ आप क्या कह रही है, बिल्कुल भली बात ही। और यहीं पर मेरे ख्याल से आपकी ये जो कहानी और भी ज़्यादा खास हो जाती है, वो तेरा घर ये मेरा घर, क्योंकि ये इसी तरह के एक परिवार की कहानी है जहाँ पे सब अपने अपने दुनिया में अपने अपने छोटे छोटे परिवारों के साथ रहते हैं, लेकिन शायद मन में कहीं चाहते हैं कि सब साथ रहे।
तो पहले तो माता पिता तो घर के अंग हुआ करते थे, लेकिन अब वो भी एक अलग आइडेंटिटी है। उनको लाना है तो एक समस्याओं का पहाड़। वही इस कहानी का मेरा ये था कि उनको कहाँ एडजस्ट करें। <laughs> पहले ऐसा कभी मन में नहीं आता था कितने लोग घर में रहते थे, कैसे रहते थे। मेहमान भी आ जाते थे और कोई बता करके भी नहीं आता था मेहमान।
मेरे ख्याल से मालती जी इसका एक कारण इसका एक कारण ये भी कह सकते हैं कि आजकल क्योंकि मोबाइल इतनी ज़्यादा प्रचलित हो गई है और लोग अपने आसपास के लोगों से ज़्यादा वो वर्चुअल वर्ल्ड वो मोबाइल पे लोगों को लोगों के साथ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं शायद इसलिए भी
और एकल परिवार हो गए हैं देखिए तो वो एक शेयर करना साझा करना या इनकन्वीनियंस भी झेल लेना वो होता ही नहीं।
हम्म। हम्म। तो आपको इस कहानी की प्रेरणा कहाँ से मिली? क्योंकि इस कहानी में जैसा आप कह रहे हैं सबकी अपनी एक आइडेंटिटी है। पिताजी भी अपनी जगह चाहते हैं अपने तरीके से रहना चाहते हैं। बेटा जो है वो भी अपने परिवार की सहूलियत चाहता है बट पिताजी को भी साथ रखना चाहता है।
सबसे ज़्यादा मुसीबत होती है बेटे की। जनों से भी जुड़ा रहना चाहता है परिवार को भी खुश रखना चाहता है तो उसको बड़ा कठिन हो जाता है दोनों में बैलेंस करना।
हम्म।
और उसको ये अनुभव है कि माँ नहीं रही तो पापा अकेले रह गए। लेकिन क्योंकि उनके आने से बहुत भूचाल जैसा आ जाता है ना वो जो एक स्वतंत्रता थी वो खत्म हो जाती है पहनने ओढ़ने की खाने पीने की।
हम्म। हम्म।
बड़ा आदमी कोई घर में है तो थोड़ा सोच विचार।
थोड़ी बंदिश हो जाती है। <laughs>
और उन बंदिशों की अब आदत नहीं रही।
तो ये कहानी आपने लिखी कब थी मालती जी?
मेरे ख्याल से बीस साल तो हो ही गए हैं।
बीस साल। और आज भी ये कहानी मतलब लगती है कि आज ही आपने बैठ के लिखी है क्योंकि ये कहानी इतनी सच है।
परिवेश भले ही बदल जाए तो फिर विषय तो शाश्वत ही है।
हम्म अ, मुझे इस कहानी में आपकी इस कहानी में एक खास बात जो बहुत लगी कि आपने लगभग सबकी ही मनोवृत्ति सबके ही पक्ष से आपने बात की है। चाहे वो बच्चे हो चाहे वो बीवी हो चाहे वो पिताजी हो चाहे वो बहन हो आपके आपने सभी का पक्ष दिखाया है। तो वही वही जो उलझन है ना वो उलझन बहुत जैसे आपने कहा बेटे के ही उलझन यहाँ पे सबसे ज़्यादा उभर के आती है। वो उलझन बहुत ही रिलेटेबल है वो उलझन सबके मन में आती है। और मेरे ख्याल से अंत में जो उपाय निकलता है कि भाई पिताजी अपने घर में ही रहना चाहते हैं वहीं रहना चाहते हैं और बेटा चाह कर भी घर नहीं ले जा सकता।
पूरे टाइम संकोच में आदमी बैठा रहे उससे अच्छा अपने घर में आराम से रहो है ना?
हाँ आपकी ये कहानी पढ़ के मुझे एक और कहानी याद आ गई जो हमने हमारे पॉडकास्ट पे काफ़ी समय पहले पढ़ी थी और आपने भी पढ़ी होगी शायद। वो कहानी है वापसी उषा प्रियंवदा जी की लिखी हुई।
जी जी।
जिसमें वो रिटायर होकर पिताजी घर लौटते हैं और फिर उनके लिए खुद ही के लिए जगह नहीं पाते हैं तो वापस अपने जहाँ से आए थे वहीं लौट जाते हैं।
वही है घूम फिर कर मेरे ख्याल से सारी बातें एक ही छोटे सी बात पे आ जाती है कि कितना आप एडजस्ट करना चाहते हैं अपने ही परिवार वालों के लिए। तो मालती जी आप कहानी बहुत समय से लिख रही हैं ये कहानी भी बीस साल पुरानी है। तो कहानी लिखने की शुरुआत कैसे हुई आपकी? आपने कहानियों में कदम कैसे रखा?
बहुत पहले से लिख रही हूँ अब उसका कोई ओरिजिन नहीं बता सकती हूँ। पहले मैं कविताएँ बहुत लिखती थी गीतकार के रूप में प्रसिद्ध थी।
<laughs> हम्म हम्म
मालवा की मीरा वगैरह कहा जाता था मुझे। और उस समय थोड़ी बहुत कहानियाँ लिखी फिर वो बीच का एक ऐसा दस साल का एक पीरियड जिसे मैं अकाल पर गई थी। कुछ भी नहीं जम रहा था तो कविता खत्म हो गई थी और कविता नहीं कहानी शुरू नहीं हो रही थी।
हम्म
फिर मैंने बच्चों के लिए लिखना शुरू किया पराग नामक पत्रिका थी तब बहुत उसमें मैंने बहुत लिखा बच्चों के लिए। और छिटपुट कहानियाँ वैसे लिखती रही पर उन्नीस सौ इकहत्तर में धर्मयुग में जब मेरी पहली कहानी छपी हालाँकि और कहानियाँ बहुत पत्रिकाओं में आती रही पर धर्मयुग जैसा एक अखिल भारतीय स्तर की पत्रिका थी।
हम्म
हाँ तो उसके बाद एकदम मतलब एक अखिल भारतीय मंच मिल गया साप्ताहिक हिंदुस्तान और धर्मयुग। इन दो में कहानी को छपने का मतलब था कि आप पूरे हिंदुस्तान में पढ़े जा रहे हैं। और उन पत्रिकाओं में जब कहानियाँ छपने लगी तो प्रकाशक अपने आप प्रस्ताव भेजने लगे। तो मैं बड़े अभिमान के साथ कहती हूँ कि मैंने आज तक किसी संपादक का दफ्तर नहीं देखा किसी प्रकाशक की सीढ़ियाँ नहीं पढ़ी।
हम्म। और आप हिंदी के साथ साथ मराठी में भी लिखती हैं उसका शुरुआत कैसे हुआ?
मराठी मेरी मातृभाषा है।
अच्छा।
तो बहुत लेट शुरू किया मैंने और वो भी क्या अपनी हिंदी की जो अच्छी कहानियाँ हैं चर्चित उनका मैं अनुवाद करती हूँ।
हम्म।
तो मेरी पहली ही किताब मराठी में पाषाण के नाम से प्रसिद्ध हुई जिसे महाराष्ट्र राज्य शासन का पुरस्कार मिला। तब तक तो हिंदी वालों को पता ही नहीं था कि मैं मराठी हूँ।
बहुत खूब। <laughs> बहुत ही खूब बहुत ही खूब।
मराठी में मेरी तेरह किताबें हैं और हिंदी में चालीस।
अच्छा और आजकल भी आप कुछ लिख रही हैं?
हाँ जी हाँ बिल्कुल लिख रही हूँ। कहानी लिखती हूँ। कविताएँ तो अब नहीं लिख पा रही हूँ बस कहानियाँ ही लिख रही हूँ लेकिन वो क्या मेरा वन ट्रैक माइंड है।
हम्म हम्म।
मतलब एक चीज़ पर एक समय में एक और क्योंकि मैं हाथ से लिखती हूँ और अब उतना because I am running eighty eight आपको बताऊँ।
हम्म।
तो पहले जो एक बैठक में लिख डालती थी अब दो तीन पेज हो जाते हैं तो अक्सर जरा ऐसे होने लगते हैं तो रोक देती हूँ फिर।
अच्छा अच्छा।
हाँ अभी मैं टाइप वाइप नहीं करती हूँ हाथ से ही लिख रही हूँ अभी भी।
हम्म।
नहीं वो मतलब एक्सप्रेशन अपना हाथ से ही मेरे को आता है। लैपटॉप वगैरह सीखने की उम्र भी नहीं रही मेरी।
हम्म। अच्छा मालती जी आपकी कहानियाँ तो इतने सालों से छप रही हैं इतने लोगों ने पढ़ी हैं।
कोई ऐसा प्रसंग याद आता है आपकी कहानी से रिलेटेड जो आपको बहुत छू गया हो, किसी फ़ैन ने या किसी ने आके कुछ कहा हो जो आपको आप हमेशा याद करती हैं या याद रखती हैं?
बहुत पत्र आते थे आपको बताएँ पहले तो मतलब आजकल तो कोई पत्र लिखता ही नहीं है।
हम्म हम्म।
हाँ लेकिन पहले तो जैसे साल के अंत में मैं छह थैलियाँ बनाती थी फैमिली फ्रेंड्स फैंस रिलेटिव।
जी। हम्म।
अब तो रिलेटिव वाला तो हिस्सा खत्म ही हो गया। और अब तो कोई पत्र वत्र लिखता ही नहीं है, फ़ोन करते हैं लोग बस।
जी, पत्र नहीं लिखते, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारा जो आज एपिसोड सुन रहे हैं, जो आपकी बातें सुन रहे हैं, वो सभी पत्र नहीं भी तो कम से कम ईमेल के ज़रिए आप तक एक संदेशा पहुंचाना हो तो पहुंचाए। हमें लिखे, हम आप तक ज़रूर पहुंचाएँगे, क्योंकि भाई लिखित नहीं तो कम से कम इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में सही फ़ैन मेल तो आने आते रहने चाहिए।
<laughs> आप पाठकों के बारे में पूछ रहे थे, मेरे बड़े बेटे की शादी में दो मेरे पाठक रिसेप्शन के दिन भात लेकर गए।
हम्म
तो बोले नहीं हमने दीदी कहा है तो ये तो हमारा फ़र्ज़ बनता।
हम्म
तो ये मत और कई लोग हैं जिन्हें मैंने देखा भी नहीं है पर सालों से बात हो रही है।
बहुत खूब। हम्म
आपको एक मज़ेदार बात बताऊँ तो एक बार मेरा कहीं कार्यक्रम था कहीं जब महोदय का फ़ोन आया कि मालती जी आप पर बोलने वाला कोई नहीं मिल रहा है।
ज़रूर।
सब लोग कहते हैं उनसे क्या बात करनी है, क्या कहानियाँ हैं, विद्वान लोग। तो मैंने कहा कि मुझे बोलने वालों से सरोकार नहीं है, मुझे सिर्फ़ सुनने वालों से है, वो होंगे तो काम चल जाएगा।
और यही सहजता है मालती जी जो शायद लोगों को आपसे इस तरीके से जोड़े रखती है, आपके कहानियों से जोड़े रखती है कि आप इतनी सहजता, इतनी सरलता से इतनी प्यारी बातें कर जाती हैं और ऐसी बातें कर जाती हैं जो लोगों को समझ में आती है। क्योंकि बहुत बार हमें भी ऐसी शिकायत आती है कि भाई आपने ये कहानी जो पढ़ी बहुत अच्छी पढ़ी, लेकिन हमें समझ ही नहीं आई। <laughs> तो तो हम तो यही कोशिश करते कि भाई ऐसी कहानियाँ चुने जो लोगों को समझ में आए।
मेरा हिसाब ये कि कहानी पढ़ते समय कोई डिक्शनरी लेके नहीं बैठता है, जो हमने कही है, और खासकर जब मैं वो कहानियाँ सुनाती हूँ तो वो मैं वही कहानियाँ सिलेक्ट करती हूँ जो मैंने कहा और आपने सुना और समझ में आ गई, है ना?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। क्या आप जाते जाते हमारे लिए कोई कविता सुनाना चाहेंगी?
एक आध स्टैंडर्ड चलेगा। अभी एक, एक जैसे मैंने बताया कि मालवा की मीरा मुझे बोला जाता था,
ज़रूर ज़रूर। हम्म
तो एक कविता मैंने अपने कॉलेज के स्टेज पे सुनाई थी कवि सम्मेलन में। उस समय डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन आए हुए थे उस कवि सम्मेलन में, तो वो बोले अरे ये तो मालवा की मीरा है, ऐसा करके मैंने बोला।
हम्म हम्म,
तो वो कविता मैं आपको उसका आखिरी स्टैंडर्ड सुना देती हूँ। मीरा का लाइफ तो आपको मालूम है ना।
ज़रूर। जी।
मीरा मतवाली सी हूँ, तुम मेरे मन में प्रियतम, तुम मेरे मन में। बाँध स्वप्न के नूपुर नाच रही मैं झुलत मंदिर में, बाँध स्वप्न के नूपुर नाच रही मैं स्मृति मंदिर में। उपहासों का गरल घोल कर दिया जगत में मेरे कर में। मैंने ये विषपान किया है, फिर भी अमृत गान किया है। मैंने ये विषपान किया है, फिर भी अमृत गान किया है। मैं गीतों की रानी मुझ पर कैसा नीति नियंत्रण प्रियतम तुम मेरे मन में हो। मैं मीरा मत वाली सी हूँ, तुम मेरे मन में हो प्रियतम तुम मेरे मन में हो। धन्यवाद।
बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत मालती जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने आपको यूँ ही पूछ लिया और आपने हमारे ख्वाहिश की तामील की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ मालती जी बहुत बहुत शुक्रिया मैं करना चाहूँगा कि आप हमारे लिए समय निकाली, आज जुड़ी और सभी सुनने वालों के लिए इतनी प्यार भरी बातें आपने की।
आपका भी धन्यवाद। नमस्कार।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की कहानी और मालती जी के साथ हमारी बातचीत? हमें जरूर बताएँ hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। और हाँ, अगर मालती जी के लिए कोई पैगाम हो तो हमें जरूर लिखिए। उन्हें सीधे संपर्क करने के लिए हमारी website Piyush Agarwal dot com पर जाएं। जैसे कि मैंने पहले कहा, कहानी जानी अनजानी का ये सीजन अपने आखिरी पड़ाव में है। हम एक सेल्फ फंडेड पॉडकास्ट है और आगे बढ़ने के लिए हमें आपके सपोर्ट की जरूरत है। आप अपने योगदान से हमें सपोर्ट कर सकते हैं, चाहे वो पाँच सौ रुपये हो या पचास डॉलर। आपके छोटे से छोटे योगदान से भी हमें आगे बढ़ते रहने की शक्ति मिलेगी। सभी सपोर्टर्स का नाम हमारी वेबसाइट पर डिस्प्ले किया जाएगा। सपोर्ट कैसे करना है इसकी जानकारी के लिए पियूष अग्रवाल डॉट कॉम पर सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। आप जिस भी ऐप पर यह पॉडकास्ट सुन रहे हैं, हमें सब्सक्राइब या फॉलो करना ना भूलें। हर शुक्रवार आप तक नई कहानियां लाने का श्रेय मैं अपनी टीम को देना चाहूंगा। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं देवांशी बत्रा। आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।